कि जहिन मैं इसान सौरव अब सभी को लेट्स कॉलिफ है नौ में स्वागत करता हूं तो बच्चों मैंने ब्लड रिलेशन टॉपिक असाठ के था और ब्लड रिलेशन में मैंने कौंसेप्ट बहुत सारे कौंसेप्ट को मैंने करवाया था कि इसकी वाद रिलेशन को किस तरह से डिनोट करेंगे उन चीजों को मैंने डाइग्राम के साथ भी डिसकर्स किया था और साथ में कुछ कोर्शन्स भी करवाये थे तो जिन बच्चों ने भी उन वीडियो को नहीं देखे हैं तो सबसे पहले उन पार्ट को देखेंगे आप लो कोस्टन करवा रहा हूं है ना ताकि आप लोगों को डाइग्राम को समझने में और रिलेशन को समझने में कि किस तरह के रिलेशन को क्या कहा जाएगा उन चीजों को समझने में आप लोगों को काफी असाल होगी अब यहां पर मैं कुछ question ले रहा हूं बच्चों यहां पर ध्यान देंगे मैं यहां पर कुछ question ले रहा हूं है और वह question है यहां पर ध्यान देंगे आप लोग कि A is A is father of B A is father of B हाना इसके बाद C is A is father of B and C is C is son of D अब ध्यान देंगे यहां पर A is father of B and C is son of D अब बच्चों यहां पर दिया गया है कि E is brother of A E is brother of A इसके बाद है यहां पर and and B is and B is and B is sister of C and B is sister of C इसके बाद है आपको दें then then यहां पर then how is then how is D then how is D related to C sorry then how is D related to E अब ध्यान दें बच्चों यहां पर अब सबसे पहले मैंने आप लोगों को डाइग्राम को समझाया था कि father son mother son mother daughter father daughter brother sister इन चीजों को किस तरह से denote करते हैं है ना तो अगर जो भी बच्चे उन डाइग्राम को अगर नहीं समझे हैं तो फिर इस question को solve करने से फिर आप लोगों के लिए कोई फायदा नहीं है तो इसलिए मैं बोल रहा हूं कि पहले concept वाले parts को देखेंगे फिर इस वीडियो पर आएंगे अब बच्चों यहां पर ध्यान दें question पर क्या कर रहा है कि a is father or b यहां पर a को बता रहा है कि a है वो पिता है किसके तो b के है ना तो मैंने आपको बताया था कि a is father or b मतलब कि father और child की relation को किस तरह से denote करेंगे तो यहां पर देखेंगे आप लोग यहां पर a को मैंने father लिया father means male तो mail को मैंने box से denote किया बच्चों और किसके father है तो b के father है अब देखेंगे यहां पर इस वाले line में b के बारे में gender confirm नहीं हुआ है मेरे प्यारे बच्चों है ना लड़लो यहां पर b के बारे में gender confirm नहीं हुआ है इसलिए मैं यहां पर b का कोई gender यहां पर specific नहीं कर रहा हूं ना तो मैं circles denote कर रहा हूं नहीं मैं box से denote कर रहा हूं इसकी बात क्या कर रहा है बच्चों नेक्ष लाइन में देखेंगे कि c is son of d अब यहां पर देखें यह line ही कुछ दूसरा line है अब क्या कराना कि जो c है वो son है किसके तो d के अब यहां तक line में जो first line अभी तक मैंने diagram को यहां पर denote किया क्या इसमें d के बारें कुछ बोला गया है नहीं बोला गया है तब तो इस line को हमें अभी छोड़ना पड़ेगा फिलाल आगे जहां से relation एक दूसरे से जुड़ेंगे वहां से मैं इस relation को जोड़ दूँगा अभी फिलाल के लिए से आप छोड़ दे next line क्या करा है कि e is brother of a अब देखें यहां पर इस वाले line को e किसका भाई है तो a का भाई है मैंने बताया था बच्चों की ब्रदर को किस तरह से यहां पर denote करते हैं है ना यहां पर देखेंगे मैंने यहां पर e को denote कर दिया और यह है जो किसका भाई है बच्चों यहां पर तो a का है ना जब ब्रदर ह तो ब्रदर मेल होता है और मेल को मैंने बॉक्स से डिनोट कर गया अब लाड़नों यहां पर ध्यान दें अब यहां पर एंड आया है लेकिन यह वह एंड नहीं है जो इसके अगर जो भी बच्चे सेकेंड पार्ट को देखेंगे बलड रिलेशन का तो उसमें एंड और हो के बारे में मैंने डिटियल से डिसकर्स करा किया था कि किस तरह से एंड का यूज किया जाता है और हो का यूज किया जाता है सेकेंड निम के लिए या फिर फर्स्ट निम के लिए हैना इरीजिनिंग टोपिक में बात कर रहा हूं है इंगलिस के टोपिक नहीं है लेकिन यहां पर दो अलग अलग पार्ट को बाट रहा है मतलब यह लाइन अलग है तो यह लाइन अलग है आप लोग समझ जाएंगे जब को जितना ज्यादा आप लोग प्रैक्टिस करेंगे तो आप लोगों को समझ में आएगी चीजे अब देखें बचों यहां पर अब यहां पर दिखिए बी के बारे में जो यहां पर जेंडर बी का नहीं दिखाया गया था और बी का जेंडर यहां से कंफर्म हो रहा है है ना इसलिए मैं बारबार बोल रहा हूं कि जब भी जेंडर जब भी किसी भी नाम को लेकर जेंडर अगर डायरेक्ट दिया जाएग पकड़ कर किसी भी नेम को जिस नेम के लिए दिये जाएगा उसका जेंडर आप लोग अस्पेसिफिक करेंगे अगर डायरेक्ट और इंडारेक्ट रूप में भी अगर जेंडर के बारे में किसी भी नाम को लेकर जेंडर के बारे में नहीं बताया गया है कोश्चन में तब आप लोग उस नेम के लिए जेंडर के रूप में कुछ भी उजना करेंगे ना तो सरकल और नहीं बॉप्स अब बच्वों यहां पर ध्यान दें कि B is sister of C अब यहां पर B को क्या बताया है कि sister है और किसकी है तो सीख यहां दें कि इस लाइन को अभी हम लोगोंने छोडा था इस लाइन को अभी हमने छोडा था और बच्चों जब इस लाइन को अपन छोड़े थे अब उस लाइन को connect करने का समय आच चुका है समझ रहे हैं लाड़ों तो अब उसे कनेक्ट करते हैं यहां पर क्या करा ना मचो कि C is son of D अब यह बताएं कि यहां से यह है जो फादर है B के और B है जो सिस्टर है C के है ना जब फादर मिल गया है ना जब फादर मिल गए तो बचे को मदर ही तो है कि जो C है ना वो बेटा है तो बेटा का मतलब यहां पर मेल हो जाएगा और मेल को अपन किस से डिनोट कर दिया यहां पर बॉक्स से और बच्चो किसका बेटा है तो डी का जब डी का बेटा है तो फादर तो मिल गए है ना तो अब जो आएगी यहां पर वो क्या ही मदर तो मतलब की डी को क्या डिनोट कर दी यहां से सरकल से ताकि यह बताए कि डी क्या है यहां पर फिमेल है अब यहां पर द्यान दे अब यह रिलेशन जो जितना कह रहा था कोस्चान में नेम को लेकर उतना तो अपन डाइगराम को कंप्लीट कर दिये है ना कंप्लीट कर दिये अब बच्चो सबसे बड़ी चीज है आपको यह द्यान देना होगा देन हाउ डी रिलेटेट टूई अब आपको यह बताना है कि डी है वो किस तरह से संबंदर रखती है यह के साथ अब द्यान दें है ना डी है जो वाइफ है एकी है ना और ए है वो भाई है एकी तो मतलब यह जो डी है वो कौन लगेगी भावी ही तो लगेगी भावी को क्या बोलते हैं सिस्टर इन लो एही तो बोलते हैं और यही क्या हो गया बचो इस को सिन का अनसर वो गया तो ध्यान दें कि कोेस्चन में किस तरह से घुमाता है वोग वी नहीं चीजों को आप लोग पक्ड़ें मांुहिं ना उन चीजों को आप लोग पकड़ाना सिखें आप एक G is, G is, brother of M, ध्यान दियां दियां दियां, G is brother of M, and, and, father of, and father of G, and father of G, next I have, ki, N is, N is, wife of N, N is, wife of L, L, इसके बाद है यहां पे, ki, L is, L is, son of M, L is son of M, L is son of M, M and, M and, M and P, M and P, हना, who is, who is, who is, sister of K, who is sister of K, अब बच्चों यहां पे ध्यान देंगे, अब यहां पे आप लोगों को diagram को बताना होगा, है न, यहां पे यह जो question मैं ने लिया, actually question लेने अभी क्या है, कि मैं आप लोगों को diagram बताने सिखा रहा हूं, कि diagram को किस तरह से draw कर पाएंगे आप लोग, है न, बच्चों, यहां पे तो ध्यान दें मेरे लाड़नों, यहां पे कह रहा है कि G is brother of M, G है वो brother है, और वो किसका brother है, तो M का brother है, तो brother means मेरे लाड़नों, male होता है और male को अपन बॉक्स से denote कर दें, तो G क्या हो गया लाड़नों यहां पे, male, तो male को मैंने बॉक्स से denote कर दिया, और किसका भाई है बच्चों, तो यह M का भाई है, अब देखें यहां पे, and father of G, यहां पे जो and का use किया गया है न बच्चों, वो and का use किया गया है first के लिए, और first name क्या है, जी, और पीछे वाला जो and का use किया गया था, वो दो sentence को अलग-अलग कर रहा था, लेकिन यहां पे है, जो and का use किया गया है, वो and का use इसके लिए किया गया है, first name के लिए मतलब दूर के लिए, अगर यहीं पे अगर who होता न बच्चों, तो who use किया रहता यह हम के लिए, अब यहां पे देखें बच्चों, अब क्या कर रहा है कि father of and father, sorry, यहां पे g, g नहीं होगा, यहां का दूसरा नाम ले लेंगे, यहां पे नाम ले ले लिजिए, q, q, sorry, and father of q, अब g है, वो तो भाई हुआ यहां का, और दूसरी क्या हुआ, कि पिता है, और किसके पिता है, तो q का, तो father है और बच्चे का जो relation को अपन बताये थे, वो किस तरह से, इस तरह से था q का, अब देखें यहां पे, अभी भी यहां पे q के बारे में कोई gender का specification नहीं किया गया है, इसलिए अपन यहां पे q का gender नहीं देंगे, ना तो circle देंगे बच्चों, और नहीं यहां पे box देंगे, अब निश्ट ध्यान दे कि, इन is wife of ela, अब सबसे बड़ा check करें अपे, किया इस line का जिक्र में जो इन है, और real का किया गया है कि अभी तक Gen और real कहीं मिला है, अगर नहीं मिला है, तब तो इसलिंगे ओन का नहीं कृ नहीं दे सकते हैं, हमें क्या करना होगा, फिलहाल इस line को छोड़ना होगा, हैना इसे छोड़कर अपना अले बढ़ते हैं घ्यान दे कि एल इस सजांब कि यह जो रहा हो रहा है और देखें अब देखें अहां पे जब एल किसका बेटा हो गया यम का और क्या करावचो कि जो यन है वो वाइफ है किसकी तो यन की तो यहां से यन को अपन क्या कर दिया वाइफ बना दिया और किसकी वाइफ तो यल की यह दोनों क्या हो गया आपस में husband wife हो गया है चलो आगे अब नेक्ष देखें अब यह चीज और है यह वह son son of m and p अब देखें बच्चों जो यहां पर यह वह son हुआ है बेटा हुआ है किसका तो m and p m and p दोनों का बेटा है अब देखें यहां पर मतलब कि यहां पर जब सबसे पहली बात इससे मैं मिटा रहा हूँ फिर से देखें इस लाएं को क्या कराना कि l है वो l is son of m and p मतलब कि जो l है वो m और p का बेटा है और बच्चों देखें जब बेटा हो रहा है किसका m का और p का तो यह दोनों आपस में husband wife होंगे m और p आपस में क्या होंगे husband wife होंगे न बच्चों अब एक चीज़ यहां पर दिहान दे जब husband wife होंगे तो इससे double line से denote करेंगे न और यह क्या हो गया बच्चों यह हो गया son अभी तक यहां पर यहां और पी के बारे में कोई gender का specific कि अभी तक कुछ भी confirm नहीं बताया गया है इसलिए यहां पर न तो यह मेल बनाएँगे नहीं फीमेल बनाएँगे और नहीं प्रीन मेल बनाएंगे और नहीं मेल बनाएंगे समझ माई बात जहां पर जेंडर का किलियर कर देगा यह और पी के बारे में या फिर क्यों के बारे में उस समय वहां पर इन सभी के जेंडर को देंगे अभी फिलार इन दोनों को जेंडर की बारे में कुछ भी बाते नहीं करेंगे ब अब बचों यहां पे ध्यान दे, P अब देखें, जो हू का यूज किया गया है सिकेंड नेम के लिए मतलब की यहां पे जो नजदीख है उसके लिए किया गया है, तो नजदी किया है,客 है, मतलब P के लिए उसक्या jan गया है, अभी तक ये दोनों के जेंडर के बारे में कुछ भी नहीं बताया गया था लेकिन अब कंफर्मेशन हो रहा है देखिए कैसे यहां पर क्या बता रहा है ना बच्चों कि पी इज सिष्टर ऑफ के पी हूँ मैंने इस हूँ और एंड का यूज बताया था बच्चों इसके प्रिवेस वाले पार्ट में तो लाटनों यहां पर देहां दे कि जो हो का अगर यूज करेगा तो समझ आईए वो नजदीक में जो भी पर्ट होगा ना उसके लिए उज करेगा लगविए को समझ में आई बात से ना मतलब कि सेकेंड ने जो सबसे जादा नस्थिक होगा थैं हाँ प्यूज कैसे ए मतलब कि अपन क्या बना दिये सिष्टर बना दिये किस Filip नहीं कर पाएगे क्यों कि यहां पर भीत से लुखा न भर प्रॉट सोण फोकस करेंगे उन चीजनों को बारे में अपने ध्यान देंगे अब मैं इसे मिटा रहा हूँ अब next question की तरफ बढ़ रहा हूँ मैं आप लोग ध्यान पूर्वा की से नोट करते चलेंगे और जो भी doubts होते हैं उसे comment section में आप लोग जरूर दें और अगर आप लोगों को सेशन अच्छा लग रहा है तो उसे like और share जरूर करें अब देखे बचों next question है next question यह है कि a is son of b a is son of b इसके बाद कर रहा है कि b is mother of c और यह कर रहा है कि d is sister of c and d is sister of c अब कुछ यह कर रहा है अब देखे next question आगे देखेंगे a क्या कर रहा है कि how is how is how is a how is a how is a how is a related how is a related to d और question number second है बच्छे हाँ पर question number second है ध्यान देगे question number second यह कर रहा है कि how is how is d how is d related to a ध्यान देखेंगे कि किस तरह से हाँ पर questions उठाए जा रहा है अब बच्छे हाँ पर जान देखेंगे क्या कर रहा है ना कि इसे sort करने से पहले हमें क्या करना होगा कि इन चीजों को ध्यान देना होगा हमें पहले इस वाले parts को देखना होगा जब यह इसका डाइग्राम बन गया थी अपने आप हो जाएगा अभी इससे क्या करते है अपने ignore करते हैं क्या कर रहा है ना कि a is sun अभी अब दिखिए यहाँ पर क्या कर रहा है कि a है वो sun है और किसका sun है तो b का sun है तो बच्छों में हाँ पर द्यान देया भी इसके फर्स्ट पार्ट में सेकेंड पार्ट में मैंने रिलेशन को डिटेल से बताया था कि रिलेशन को किस तरह से डिनोट करेंगे तहां पे a is sun of b sun of b मतलब बेटा क्या है एक पीड़ी नीचा है ना एक पीड़ी क्या है नीची है और बी क्य एक पिढ़ी उपर है तो बी को अपन क्या रखेंगे ऊपर रखेंगे और बी का बेटा क्या है एए है कौन है तो ए है यह सन है मतलब की मेल हो गया मेल को अपन बॉक्स इतनल कर दिये अब बच्छे आप द्यान दे भी इस मदर ऑफ सी अब यहां से बी का जंडर कर फॉर्म हो ए और सी के बीच में रिलेशन होगा और क्या रिलेशन है तो ए भाई लगेगा किसका तो सी का और सी के बारे में जंडर कंफर्मेशन नहीं हुगा बच्छों है ना तो सी के बारे में कंफर्म नहीं कह सकते हैं कि यह क्या होगी मेल होगी या फिमेल होगा या फिमेल होगी ह तो इसलिए मैं इहां पर c को इस तरह से लिख दिया हो सकता है दोनों भाई होंगे हो सकता है कि सिश्टर होगी इसकी अब ध्यान दें यहां से बेटा हो गया बी का और यहां से जो सी है वो क्या होगे बच्ची होगे बच्चे मिन्स बच्चे कहने का मतलब समझ आएं कि मेल दोनों तो से के बारेम गदें ї कि बारेमें सबने नहीं नहीं है और फिस्थ्योट कि का और और अब इहां दो जब जहां की सिश्टर वे शिटर है कि यह करेम하면서 नहीं हुआ है तो इहां पर क्या करेंगे सी का जो भी जेंडर होगा ना लग लो उसे अपन नहीं डेनोट करेंगे क्योंकि यहां पर जेंडर कंफॉर्म नहीं है मेल है या फिमेल है अब देखते हैं को सब्सक्राइब के कि को सब्सक्राइब अब यहां पर यहां पर यह बता रहा है कि डी है वो सब्सक्राइब कि यहां पर बताना है समझ में आई बाते हैं ना कि डी से एक तरफ जाना यह नहीं जाना है हमें इस पर काम करना है एरोपे ध्यान दें इस पर हमें एक तरफ से रिलेशन को बताना है तो ए क्या हो रहा है बच्चों भाई हो रहा है किसका तो डी का तो बच्चों जो इसका अंसर होगा ना वो क्या होगा ब्रदर होगा क्या होगा ब्रदर होगा अब next में देखें कि how is d related to a अब जो d है वो a से किस तरह से सम्मंद रखता है अब यहां पे क्या है बच्चो ध्यान दे अब हमें d से a की तरफ चलना है यह वाला सही है है अगर a से d की तरफ जाएंगे तो यह क्या हो जाएगा बच्चो गलत हो होगी है ना तो अब हमें d से a की तरफ चलना है तो ड क्या हो गया बच्चो यहां पे sister हो गया तो इस तरह से questions घुमा कर examination में पूछे जाते हैं अब अगर हम बाते करते हैं तो देखिए अब क्या है यहां पे कि अगर देखिए बनड रिलेशन में क्या है कि अभी मैं कुछ प्रिविएस यर्स का questions करवाऊंगा है ना नेक्स पार्ट में इसकी बाद जब कुछ questions करवाये जाएंगे हाई लेवल तक questions ले जाऊंगा मैं और इसके बाद जब इससे related questions करा दिये जाएंगे इसके बाद आप लोगों का start किया जाएगा कोडेड बलड रिलेशन है ना कि जो भी बलड रिलेशन होता है उसे कोड से आपको दिया जाएगा और उस कोड को एक स्ट्रीटमेंट में जिसे यहां पर खैर उसे मैं अपन जब स्टार्ट होगा तब आप लोगों को डिटेल से करवाएंगे अब क्या है ना बच्चों कि अब नेक्स्ट पार्ट में अपन पूछे गए questions हैं उससे मैं ला रहा हूं है ना तो जिन बच्चों भी अभी तक हम हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह सब्सक्राइब करेंगे और वेल आइकन पर किलिक करेंगे और ताकि जो भी वीडियो आएगा ना जो सबसे पहले आपके पास पहुचेएगा और सेशन आप अच्छा लग रहा है तो आप लोग लाइक करें शेयर करें और जो भी डाउट्स होता है ना लाट लोग उससे कमेंट सेक्षन में आप लोग जरूर देंगे है ना तो मिलते हैं नेक्ष्ट पार्ट में नेक्ष्ट वीडियो में तक तक जैहिंद